एक गांव में एक चूड़ी वाला रहता था। गांव में जाकर चूड़ियाँ बेचता था। एक दिन वह सड़क पर खड़ा होकर ही जोर जोर से आवाज़ लगाता है,
चूड़ियाँ ले लो, रंग बेरंगी चूड़ियाँ ले लो।
लेकिन उस दिन उसे कोई ग्राहक नहीं मिलता। दूसरे दिन वह फिर जाता है। आज उसे एक महिला बुलाती है
ओ चूड़ी वाले भाई, यहाँ आना जरा।
और चूड़ी लेती है। थोड़ी दूर जाकर एक और महिला उसे बुलाती है। ऐसे करके कुछ दिनों में ही उसका काम रफ्तार पकड़ने लगता है। एक महीने में उसने चार सोने के सिक्के कमाए। उनमें से तीन सिक्कों का उसने एक गाय खरीदी। जब वह गाय खरीद कर वापस आ रहा था तो जंगल में उसने देखा कि दो डाकू धीरे धीरे उसकी ओर बढ़ रहे थे। डाकुओं से बचने के लिए उसके दिमाग में एक तरकीब आई। डाकुओं को देखकर चूड़ी वाले ने पहले ही गाय की गर्दन पर एक सोने का सिक्का बांध दिया। डाकू उसके पास पहुंचे और बोले,
तेरे पास जो भी है उसे हमें निकाल कर दे, नहीं दिया तो अंजाम अच्छा नहीं होगा।
चूड़ी वाला घबरा कर कहता है,
मैं एक गरीब मजदूर हूँ, भला मेरे पास तुम्हें क्या मिलेगा?
उसी वक्त ही गाय के गले से एक सोने का सिक्का जमीन पर गिर जाता है। सिक्कों को देखते ही डाकू गुस्सा हो जाते हैं और बोले,
ये हमें मूर्ख समझता है, इसके पास सोने के सिक्के हैं।
चूड़ी वाला अपने दिमाग का इस्तेमाल करता है और कहता है,
यह कोई साधारण गाय नहीं है, सोने के सिक्के देने वाली चमत्कारी गाय है। इसको जितना खिलाओगे यह उतने ही सोने के सिक्के देगी।
यह बात सुनते ही डाकुओं के चेहरे पर मुस्कान आ गई। एक डाकू ने कहा,
हमें गाय खरीदना है, पचास सोने के सिक्के देंगे।
चूड़ी वाले ने तो पहले तो आनाकानी करने का बहाना किया और फिर गाय उन्हें बेच दिया। चूड़ी वाला मन ही मन बड़बड़ाया।
अरे वाह, तीन सिक्कों की गाय पचास सिक्कों में बिक गई।
डाकू गाय लेकर अपने घर चले गए। चूड़ी वाला खुशी खुशी अपने घर चला आया।